यहां कहा जाता है जो जमीन से जितना जुड़ा होता है वो बड़े से बड़े तुफानों में भी उतना ही अड़ी रहता है। आत्म निर्भर भारत का आधार है यह मझबूत होंगे तो आत्म निर्भर भारत के न्यू मझबूत होगी। बीते कुछ समय में इन खेत्रों ने खुद को अनेक बंदिसों से आजाद किया है अनेक मित्खों को तोड़ने का प्रयास किया है। मुझे कई ऐसे किसानों की चिठिया मिलती हैं, किसान संगणनों से मेरी बात होती हैं, जो बताते हैं कि कैसे खेती में नए ने आयाम जुड रहे हैं, कैसे खेती में बर्लावा रहा है, जो मैंने उन से सुना है, जो मैंने औरों से सुना है, मेरा मन करता है, आज मन की बात मैं उन किसानों के कुछ बाते जुरूर आपको बताऊँ हर्याना के सोनीपत जिले के हमारे एक किसान भाई रहते हैं उनका नाम है स्रीक कवरप चुभान उन्होंने बताया है कि कैसे एक समय था जब उन्हें मंडी से बाहर अपने फल और सबजियां बेचने में बहुत दिक्कत आती थी अगर वो मंडी से बाहर अपने फल और सबजियां बेचते थे तो कई बार उनके फल, सबजियों और गाडिया तक जबत हो जाती थी लेकिन 2014 में फल और सब्जियों को EPMC Act से बाहर कर दिया गया इसका उन्हें और आसपास के साथिक किसानों को बहुत फायदा हुआ चार साल पहले उन्होंने अपने गाउं के साथिक किसानों के साथ मिलकर एक किसान उत्पातक समू की स्थापना की आज गाउं के किसान स्विट कौन और बेबी कौन की खेती करते हैं उनके उत्पात आज दिल्दी की आजादपूर मंडी, बड़ी रिटेल चेन तता फाइश्टार होटलों में सीधे सप्लाई हो रहे हैं आज गाउं के किसान स्विट कौन और बेबी कौन की खेती से किसान नेट हाउस बना कर पॉली हाउस बना कर टमाटर खीरा शिम्ला मीर्च इसकी अलग अलग वरायटी का उत्पादन करके हर साल प्रती एकड़ 10 से 12 लाक रूपिय तक कि कमाई कर रहे हैं जानते हैं इन किसानों के पास क्या अलग है अपने फल सब्जियों को कहीं पर भी क उनकी इस प्रगति का आधार है अब यही ताकत देश के दूसरे किसानों को भी मिली है फल सब्जियों के लिए ही नहीं अपने खेत में वो जो पैदा कर रहे हैं धाम गेहूं सरसों गन्ना जो उगा रहे हैं उसको अपनी इच्छा के अनुसार जहां जादा दाम मिलें वह अधी पर बेचने की अब उनको आज़ादी मिल गई है साथियों तिन-चार सार पहले ही महारस्ट में फल और सब्जियों को एपींशी के दायरे से भाहर किया गया था इस बडलाव ने कैसे महारस्ट के फल और सब्जी उगाने वाले इस्तिति बडली इसका उदान है स्री स्वामी समर्त फार्मर्स प्रोडूशर कंपनी लिमिटेड एक किसानों का समूह है पूने और मुंबे में किसान साप्ताहिक बजार खुद चला रहे हैं इन बाजारों में लगभग सत्तर गाउं के साड़े चार हजार किसानों का उत्पात सीधे बेचा जाता है कोई बिचोलिया नहीं ग्रामिल युवा सीधे बाजार में खेती और विक्री की प्रक्रिया में सामिल होते हैं इसका सीध हला किसानों को होता है गाउं के नवजवानों को रोजगार में होता है एक और उदारन, तमिल नाडू के थेनी जिले का है, यहाँ पर है कमिल नाडू केला फार्मर प्रोडूस कमपनी, यह फार्मर प्रोडूस कमपनी कहने को तो कमपनी है, हकीकत में यह किसानों ने मिलकर के अपना एक समू बनाया है, बड़ा लचिली व्यवस्ता है, और वो भी पांचे साल पहले बनाया है इस किसान सहुने लॉकडाउन के दोरान आसपास के गाउं से सेंकडो मेट्रिक्टन सब्जियां फलों और केले की खरीद की और चेन्ने सहर को सब्जी कंबो किट दिया आप सोचिए कितने नव जवानों को नहोंने रोजगार दिया और मजा यह है कि बिचोनियों नहोंने के कारण किसान को भी लाब हुआ भोगता को भी लाब हुआ